नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और स्वागत है आपका AMIT GS CENTER में। दोस्तों आज की ये वीडियो होने वाली है बहुत ही ख़ास, क्योंकि अब मैं यहाँ पर ncl के स्टूडेंट्स के लिए जो कि ncl की तैयारी कर रहे हैं, ncl भर्ती की जो, जो, जो लोग भी ncl भर्ती की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पर Static gk, GS और आपके ट्रैफिक रूल्स को यहाँ पर लेके आया हूँ, जो कि इस वीडियो में कवर करूँगा और लगातार रोज़ आप लोगों के लिए एक वीडियो लेकर आऊँगा जो कि महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की एक सीरीज होगी। तो दोस्तों पहला प्रश्न है, भूगोल के जनक के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन है अरस्तु, हिकेटियस, मार्टिन बेहम, कार्ल रिटर। तो इसका जो राइट ऑप्शन है दोस्तों वो कौन सा होगा? यहाँ पर कौन सा होगा राइट ऑप्शन? वो राइट ऑप्शन होगा हिकेटियस। ठीक है, भूगोल के जनक के रूप में जाना जाता है हिकेटियस को। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। निम्न में से सूर्य का सबसे नज़दीकी ग्रह कौन सा है? ऑप्शन है हमारे पास शुक्र, बृहस्पति, वरुण, सॉरी अरुण और बुध। ठीक है, तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा कौन सा वाला होगा यहाँ पे राइट ऑप्शन? यहाँ पे जो राइट ऑप्शन होगा दोस्तों वो होगा बुध। ठीक है, यहाँ पर सूर्य का सबसे नज़दीकी ग्रह है बुध। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। निम्नलिखित में से किस देशांतर को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहा जाता है? ऑप्शन है बयासी दशमलव पाँच डिग्री पूर्वी देशांतर, एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर, तीस डिग्री देशांतर, पैंतालीस डिग्री देशांतर। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही होगा दोस्तों? यहाँ पर जो सही ऑप्शन है वो है एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है? ऑप्शन है K two, Mount Everest, Andes, Mount Black. तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो कौन सा वाला राइट ऑप्शन होगा दोस्तों? इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा माउंट एवरेस्ट। ठीक है, ये विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अयोध्या किस नदी के तट पर बसा है? ऑप्शन है यमुना, गंगा, गोमती, सरयू नदी। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा दोस्तों कौन सा वाला होगा यहाँ पे राइट ऑप्शन? वो है सरयू नदी। तो दोस्तों आपको पता ही होगा अयोध्या काफ़ी चर्चित विषय रहा है पिछले साल का। ठीक है, तो अयोध्या के विषय में क्वेश्चन आ सकता है इस पेपर में, तो इसको भी आपको याद रखना है। अयोध्या कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में है। ठीक है, कहाँ पर है? यूपी में है। और यूपी की राजधानी क्या है? लखनऊ है। ठीक है, और अयोध्या किस नदी के तट पर है? सरयू नदी के तट पर बसा हुआ है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
संसार का सबसे बड़ा बंदरगाह कहाँ है? ऑप्शन है न्यूयॉर्क, कैलिफोर्निया, मुंबई, मैक्सिको। कौन सा वाला ऑप्शन सही होगा यहाँ पे बताइए दोस्तों। यहाँ पर जो सही ऑप्शन है वो कौन सा ऑप्शन सही है? न्यूयॉर्क सही है, ठीक है। संसार का सबसे बड़ा बंदरगाह है वो है न्यूयॉर्क, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। विश्व का सबसे गहरा गर्त का नाम क्या है? ऑप्शन है टोंगा गर्त, मेरियाना गर्त, प्यूर्टो रिको, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो कौन सा होगा? सबसे गहरा गर्त जो है वो है मेरियाना गर्त। ये किस महासागर में है प्रेजेंट? तो ये प्रशांत महासागर में प्रेजेंट है। ऐसे ही टोंगा गर्त भी, ये भी प्रशांत महासागर में कहाँ कहाँ पर है? प्रशांत महासागर में, ठीक है। तो चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी होती है? ऑप्शन है क्षोभ मंडल, समताप मंडल, आयन मंडल, ओजोन मंडल। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा दोस्तों? तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा दोस्तों कौन सा होगा? क्षोभ मंडल होगा, ठीक है। पृथ्वी से जो लगा हुआ परत है वो क्षोभ मंडल कहलाता है, ठीक है। या फिर वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी होती है? क्षोभ मंडल होती है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। निम्न में से सात टापुओं का नगर किसे कहा जाता है? ऑप्शन है मुंबई, कोलकाता, देहरादून, शिमला। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? कमेंट करके भी बताइएगा, कमेंट करते रहिएगा हमें, ठीक है। तो चलिए बताइए कौन सा ऑप्शन सही है। इसमें जो सही ऑप्शन है दोस्तों कौन सा है? सात ना सात टापुओं का नगर किसे कहा जाता है? मुंबई को कहा जाता है, ठीक है। चलिए, और मुंबई क्या है? ये मुंबई जो है महाराष्ट्र की राजधानी है, ठीक है। और देहरादून भी क्या है? उत्तराखंड की राजधानी है, ठीक है। चलिए और बाकी आगे बढ़ते हैं। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी में से कौन सी है? ऑप्शन है मिजोरम, कोहिमा, ईटानगर, दिसपुर। इसमें से सही ऑप्शन कौन सा है दोस्तों? इसमें से जो सही ऑप्शन है दोस्तों वो है कौन सा? ईटानगर। दोस्तों इसको याद करने का मैं ट्रिक बता दूं, काफ़ी काफ़ी लोग यहाँ से बार बार भूल जाते हैं अरुणाचल प्रदेश की राजधानी, ठीक है। मुख्य मुख्य जो स्टेट है उन्हीं का याद रहता है, तो इसको भी मैं याद करने का तरीका बता देता हूँ, बाकी औरों को भी याद करिएगा, उसका भी तरीका बताता रहूँगा, ठीक है। तो अभी अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? ईटानगर है। तो इसको याद कैसे करेंगे? अरुण ने ईटा से मारा, ठीक है, किसको? किसी को भी मारा, ठीक है, आपको ही मारा या हमको मारा। तो अरुण ने ईटा को, ये सॉरी, अरुण ने ईटा से मारा, ठीक है। तो अरुण से अरुणाचल प्रदेश हो गया, ईटा से मारा तो ईटानगर हो गया, ठीक है। तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? ईटानगर है, ठीक है। इस तरीके से याद रखिएगा लिंक करके। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
सेरीकल्चर में निम्न में से किसका अध्ययन किया जाता है? ऑप्शन है मधुमक्खी, रेशम कीट पालन, मछली पालन, केचुआ पालन। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो कौन सा होगा? ऑप्शन जो है कौन सा सही है? यहाँ पर रेशम कीट सही है, ठीक है। रेशम कीट का पालन, रेशम कीट पालन के लिए सेरीकल्चर का प्रयोग किया जाता है, यानी कि सेरीकल्चर में रेशम कीट का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। काला सोना के नाम से निम्न में से किसे जाना जाता है? ऑप्शन है कोलतार, ग्रेफाइट, कोयला, अभ्रक। काला सोना के नाम से किसे जाना जाता है दोस्तों? ये तो पता ही होगा आप लोगों को। फिलहाल मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा किसे जाना जाता है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है आपका कोयला को, ठीक है। कोयला को काला सोना के रूप में जाना जाता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है? इसका जो राइट ऑप्शन है वो है मुंबई में, ठीक है। और बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है एक जनवरी 2015, एक जनवरी 2016, एक जनवरी 2017, एक जनवरी 2018। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा दोस्तों कौन सा वाला होगा? वो होगा एक जनवरी 2015 को, ठीक है। एक जनवरी 2015 को इसकी स्थापना हुई थी। इससे पहले नीति आयोग को किस नाम से जाना जाता था? तो इसको जाना जाता था दोस्तों योजना आयोग के नाम से, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। कोल इंडिया लिमिटेड की स्थापना कब हुआ था? ऑप्शन है 1965, 1975, 1950 या 1980। कौन सा वाला ऑप्शन सही है दोस्तों? अगर कोल इंडिया के सब्सिडरी में आप एग्जाम देने जा रहे हो वहाँ पर भर्ती होने के लिए, तो कोल इंडिया लिमिटेड की स्थापना के बारे में, इसके बारे में थोड़ा बहुत जानना जरूरी है, ठीक है। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आ जाते हैं। तो यहाँ पर जो इसका राइट ऑप्शन है दोस्तों वो है आपका 1975, ठीक है। 1975 में कोल इंडिया लिमिटेड की स्थापना हुई थी, ठीक है। इसका जो मुख्यालय है वो क्या है? कोलकाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कोलकाता, को से को, को से कोलकाता और को से कोल इंडिया, ठीक है। इस तरीके से लिंक कर लीजिएगा, को से कोलकाता, को से कोल इंडिया। कोल इंडिया को से स्टार्ट होता है और कोलकाता भी को से स्टार्ट होता है। मुख्यालय कहाँ है? कोलकाता में, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अब ये आ गया भैया ट्रैफिक रूल से संबंधित प्रश्न, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, एग्जाम में पूछा जाता है कोल इंडिया के, ठीक है, ncl के एग्जाम में या कोल इंडिया के एग्जाम में कह सकते हैं। तो नीचे गया प्रश्न है, नीचे दिया गया चिन्ह क्या बताता है? ऑप्शन है, अच्छा आप लोग ये चित्र को भी देख लीजिएगा ध्यान से, ठीक है। नीचे दिया गया चिन्ह क्या बता रहा है? देखिए बीच से एक सड़क जा रही है और किनारे दोनों तरफ रोड कटा हुआ है, ठीक है। तो आगे ऑप्शन दिया हुआ है, आगे बाएं और दाएं दोनों ओर रोड है, टेढ़ा मेढ़ा रास्ता है, बाएं और दाएं मुड़ना नहीं या पता नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए साफ सीधी सीधा सा देखने में पता चल रहा है कि आगे जो है बाएं और दाएं दोनों तरफ रोड है, ठीक है। यहाँ पे रोड कटा हुआ है देखो, तो इसका जो राइट ऑप्शन कौन सा वाला होगा, अब समझ में आ गया होगा आपको। यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा, आगे बाएं और दाएं दोनों ओर रोड है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आप किसी वाहन के कौन सी तरफ से ओवरटेक कर सकते हैं, किस तरफ से ओवरटेक करते हो आप, आपको पता ही होगा भैया, क्वेश्चन आता है ऐसे ही आता है, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा एक बार प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपको वहाँ पे बिल्कुल सारे क्वेश्चन का आंसर आप सही दे दे पाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस का प्रैक्टिस होना बहुत ज़रूरी है। तो बताइए आप किसी वाहन के कौन वाहन के कौन सी तरफ से ओवरटेक कर सकते हैं। ऑप्शन दिया है बाईं ओर से, दाईं ओर से, दोनों ओर से, पता नहीं। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा दोस्तों वो होगा किस ओर से, दाईं ओर से। हमेशा दाईं ओर से तो ओवरटेक करते हैं या बाईं ओर से कर लेते हैं, ठीक है। अगर वन वे होता है, ठीक है, तो किधर से करते हैं, जिधर से मतलब अगर गाड़ी एक तरफ से सारी एक तरफ से गाड़ी जा रही है, दूसरी तरफ से गाड़ी आ रही है, बीच में डिवाइडर है, तो आप उस समय तो कर सकते हैं आप बाएं दाएं कहीं से भी। लेकिन अगर एक ही सड़क पर दोनों तरफ से गाड़ियाँ आ जा रही हैं तो आपको बाएं तरफ से ही करना पड़ेगा, ठीक है, सॉरी दाएं तरफ से ही करना पड़ेगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नीचे दिया गया निशान क्या बताता है, चित्र को देख लीजिए ध्यान से, ठीक है। ऊपर की तरफ तीर जा रहा है और बीच से काटा गया उसको। अब देखिए ऑप्शन को, आगे चार रास्ते हैं, फर्स्ट फर्स्ट एड आगे मुख्य रास्ता है, प्रवेश निषेध है। तो आगे चार रास्ते हैं, कहीं से पता चल रहा है कि चार रास्ते होंगे आगे इस चित्र को देख के? नहीं। फर्स्ट एड, फर्स्ट एड का तो आपने देखा ही होगा, क्या प्लस बना होता है, डॉक्टर वाला चिन्ह, ठीक है, वो फर्स्ट एड का चिन्ह होता है। आगे मुख्य रास्ता है, यहाँ पे भी मुख्य रास्ते के लिए बीच से कटा नहीं होता, ठीक है। तो आगे क्या है, प्रवेश निषेध है। तो ऑप्शन वाला कौन सा ऑप्शन सही होगा यहाँ पे, यहाँ पे ऑप्शन सही होगा प्रवेश निषेध, यानी कि यहाँ से कटा हुआ है, आप आगे नहीं जा सकते हैं, प्रवेश निषेध है इस रोड से, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। कमर्शियल व्हीकल चलाने के लिए लाइसेंस के लिए उम्र कितना होना चाहिए? तो कमर्शियल व्हीकल चलाने के लिए लाइसेंस के लिए उम्र कितनी होनी चाहिए? ऑप्शन दिया हुआ है 18 वर्ष, 20 वर्ष, 21 वर्ष और नहीं पता। तो कमर्शियल व्हीकल कौन से होते हैं, जिन पे आपने देखा होगा पीली पट्टी वाली नंबर प्लेट प्लेट लगा होता है, पीला नंबर प्लेट होता है, वो कौन सी गाड़ी होती है, कमर्शियल होती है, ठीक है। तो उनको चलाने के लिए कौन सा लाइसेंस होना चाहिए, हैवी लाइसेंस बोलते हैं ना, हैवी लाइसेंस उनको चलाने के लिए चाहिए होता है। तो वो उसके लिए उम्र कितना होना चाहिए, कम से कम कितना होना चाहिए, 20 वर्ष होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। वाहन में कितने यात्री बैठ सकते हैं या किस में रिकॉर्ड किया जाता है? आपके गाड़ी में कितने लोग बैठ सकते हैं ये कहाँ लिखा होता है, लाइसेंस पे लिखा होता है क्या, या परमिट पे, या टैक्स टोकन में, या आरसी में, कहाँ पे लिखा होता है? आपके गाड़ी के आरसी में, यानी कि रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट में, यानी कि गाड़ी के कागज़ में लिखा होता है, ठीक है।
आप देख लीजिएगा अपने गाड़ी के कागज़ में वहाँ पे लिखा होता है टू सीटर है, सिक्स सीटर है, कौन सी जो भी गाड़ी चलाते होंगे आप, ठीक है, जो भी गाड़ी होगी वहाँ पे उसमें कितने लोग बैठ सकते हैं वहाँ पे लिखा होता है, मेंशन होता है, ठीक है। तो ये रहा आपका आरसी में लिखा होता है, ठीक है। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, और उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा, कमेंट करके मुझे बताइएगा कि ये वीडियो कैसी लगी और मुझे इसमें क्या सुधार करना चाहिए, ठीक है। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।